हेलो दोस्तों, आप सभी को Shubh Labh GK Classes में स्वागत है। आज है 16 मार्च 2024। आज की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स क्लास को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन, रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता है? और इसका आंसर है मुंबई ने जीता है। यानी रणजी ट्रॉफी 2023-24 का खिताब मुंबई ने विदर्भ को हराकर जीता है। यानी इसका आंसर हो जाएगा ए मुंबई। देखिए 2023-24 रणजी ट्रॉफी का 89 सीजन का आयोजन 5 जनवरी से 14 मार्च के बीच आयोजन किया गया था और इसका फाइनल मैच मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में किया गया था और मुंबई ने अपना बयालीसवां रणजी, रणजी ट्रॉफी का खिताब जीता है। और अजिंक्य रहाणे रणजी ट्रॉफी जिताने वाले मुंबई के 26वें कप्तान बने हैं। और इसमें प्लेयर ऑफ द सीरीज का खिताब तनुष कटियान को मिला है मुंबई के, और सबसे ज़्यादा विकेट आर साई किशोर को मिला है तमिलनाडु के, उनके खाते में तिरपन विकेट हैं। अब देखिए रणजी ट्रॉफी 2022-23 सीजन का खिताब किसने जीता है? सौराष्ट्र ने जीता है। और रणजी ट्रॉफी का पहला संस्करण मुंबई ने जीता था और सबसे अधिक रणजी ट्रॉफी का खिताब भी मुंबई के पास है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, वैश्विक मानव विकास सूचकांक 2022 में स्विट्जरलैंड शीर्ष स्थान पर है, इसमें भारत का स्थान क्या है? और इसका आंसर है एक सौ चौंतीसवें, यानी 134। यानी वैश्विक मानव विकास सूचकांक 2022 में स्विट्जरलैंड शीर्ष स्थान पर है, भारत का स्थान 134 है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी 134। देखिए पहला स्थान पर स्विट्जरलैंड है तो द्वितीय स्थान पर कौन है? नॉर्वे। इसका द्वितीय स्थान पर है नॉर्वे। तृतीय स्थान पर यानी थर्ड पोजीशन पर कौन है? थर्ड स्थान पर है आइसलैंड। थर्ड स्थान पर है आइसलैंड है। और पाकिस्तान का रैंक क्या है? पाकिस्तान का रैंक है वन, वन सिक्सटी फोर पाकिस्तान का रैंक है और नेपाल का रैंक है 146। और इस रिपोर्ट को किसने जारी किया है? संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम की report breaking the gridlock reimagining cooperation in a polarised world में इसे प्रकाशित किया गया था। अब देखिए important fact, Henley passport index 2024 की सूची में भारत एक पचासवें स्थान पर है। 2024 सैन्य ताकत रैंकिंग में भारत चौथे स्थान पर है। भ्रष्टाचार साधारण सूचकांक 2023 में भारत का स्थान तिरानबे है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में भारत का स्थान एक सौ सत्ताईसवां है। विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक में भारत एक सौ इकसठवें स्थान पर है। विश्व डिजिटल प्रतिस्पर्धात्मक रैंकिंग में भारत का स्थान 49 है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में एक सौ तिरानबे देशों की देशों में भारत का स्थान क्या है? इसको करेक्ट कर लीजिएगा, ये है 193, एक सौ तिरानबे देशों में भारत का स्थान क्या है और इसका आंसर है 108, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी 108। देखिए 13 मार्च 2024 को यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास रिपोर्ट 2023-24 में लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत 0.437 स्कोर स्थान के साथ एक सौ तिरानबे देशों में 108वें स्थान हासिल किया है। लैंगिक असमानता सूचकांक 2021 में भारत का स्थान 122 था, 122, ये 2021 में इसका स्थान था 122, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा बी 108। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका आंसर है बी साईराम, यानी नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड के नए अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में बी साईराम को नियुक्त किया गया है, यानी इसका आंसर हो जाएगा ए बी साईराम। अब देखिए अदर ऑप्शन, दीपक बल्लानी ये Indian sugar and bio energy manufacturers association के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल हैं। राजेंद्र प्रसाद, राजेंद्र प्रसाद गोयल ये एनएचपीसी लिमिटेड के अध्यक्ष और प्रबंध निर्देशक हैं। और अजय कुमार, अजय कुमार चौधरी, Ajay Kumar Chaudhary national payment corporation of India के गैर कार्यकारी अध्यक्ष हैं। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, चंडीगढ़ के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है सुरेंद्र सिंह यादव, यानी चंडीगढ़ के नए पुलिस महानिदेशक के रूप में सुरेश सिंह यादव को नियुक्त किया गया है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी सुरेश सिंह यादव। अब देखिए नीना सिंह, नीना सिंह कौन है? केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल यानी सीआईएसएफ की पहली महिला महानिदेशक बनी है ये। रश्मि शुक्ला, रश्मि शुक्ला महाराष्ट्र की पहली महिला पुलिस महानिदेशक बनी है, यानी डायरेक्टर जनरल ऑफ पुलिस। अब देखिए दलजीत सिंह चौधरी, दलजीत सिंह चौधरी राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड यानी नेशनल सिक्योरिटी गार्ड के महानिदेशक यानी डायरेक्टर जनरल हैं, यानी इसका आंसर हो जाएगा सी सुरेश सिंह यादव।
आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, राजकुमार विश्वकर्मा को किस राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? और इसका आंसर है उत्तर प्रदेश। यानी राजकुमार विश्वकर्मा को उत्तर प्रदेश राज्य के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है। यानी इसका आंसर हो जाएगा डी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने लखनऊ के राजभवन में राजकुमार विश्वकर्मा को उत्तर प्रदेश के मुख्य सूचना आयुक्त के रूप में शपथ दिलाए हैं। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, ग्रामीण विकास मंत्रालय ने महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए किसके साथ समझौता किया है? और इसका आंसर है जे पाल। यानी ग्रामीण विकास मंत्रालय ने महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए जे पाल के साथ समझौता किया है। देखिए जे पाल का फुल फॉर्म क्या होता है? Abdul Latif Jameel poverty action lab, इसका फुल फॉर्म होता है। और जे पाल ग्रामीण गरीब महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए समावेशी विकास पर एक नॉलेज पार्टनर के रूप में कार्य करेगा। जेपाल एक वैश्विक अनुसंधान केंद्र है जो गरीबी से जुड़े मुद्दों पर काम करता है और भारत सरकार के ग्रामीण विकास मंत्रालय ने दक्षिण एशियाई के जेपाल यानी Abdul Latif Jameel poverty action lab के साथ एक समझौता पर हस्ताक्षर किया है। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? बी जे पाल। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, भारत सरकार ने भारत में फिनटेक इकोसिस्टम को मजबूत करने के लिए किसके साथ एक ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किया है? और इसका सही आंसर है एशियाई विकास बैंक। यानी इसका आंसर हो जाएगा बी, एशियाई विकास बैंक। भारत सरकार और एशियाई विकास बैंक ने भारत में फिनटेक इकोसिस्टम को मजबूत करने के लिए 23 मिलियन डॉलर के ऋण समझौता पर हस्ताक्षर किया है। इसके तहत फिनटेक शिक्षा को मजबूत करने, स्टार्टअप सफलता दर बढ़ाने, बढ़ावा बढ़ावा देने और फिनटेक अनुसंधान अनुसंधान और नवाचार को देने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय फिनटेक संस्थान की स्थापना की जाएगी। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा क्या? बी, एशियाई विकास बैंक। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, ग्लोबल रेटिंग एजेंसी फिच ने वित्त वर्ष 2025 के लिए आर्थिक विकास अनुमान अनुमान 6.5 प्रतिशत से बढ़ाकर कितना प्रतिशत किया है? और इसका आंसर है सात प्रतिशत। यानी ग्लोबल रेटिंग एजेंसी फिच ने वित्त वर्ष 2025 के लिए आर्थिक विकास अनुमान 6.5 प्रतिशत से बढ़ाकर सात प्रतिशत किया है। यानी इसका आंसर हो जाएगा ए, सात प्रतिशत। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, ओमान की खाड़ी के पास एक संयुक्त सैन्य अभ्यास सुरक्षा बेल्ट 2025 शुरू किया है। इस अभ्यास में कौन-कौन देश शामिल है? और इसका आंसर है चीन, रूस और ईरान। यानी ओमान की खाड़ी के पास एक संयुक्त सैन्य अभ्यास सुरक्षा बेल्ट 2024 शुरू किया है और इस अभ्यास में चीन, रूस और ईरान देश शामिल है। यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? ये चीन, रूस और ईरान। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, अनुच्छेद 370 के निरस्त होने के बाद जम्मू कश्मीर में सरकारी गेस्ट हाउस बनाने वाला पहला राज्य कौन है? और इसका आंसर है महाराष्ट्र। यानी अनुच्छेद 370 निरस्त होने के बाद जम्मू कश्मीर में सरकारी गेस्ट हाउस बनाने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी, महाराष्ट्र। यो गेस्ट हाउस मध्य कश्मीर के बडगाम जिले में, जिले के इचगांव में 2.5 एकड़ भूमि के भूमि में बनाया जाएगा, जो श्रीनगर हवाई अड्डे से और रेलवे स्टेशन से भी 5 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? सी, महाराष्ट्र। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, मोहम्मद मुस्तफ़ा किस देश के नए प्रधानमंत्री बने हैं? और इसका आंसर है फिलिस्तीन। यानी मोहम्मद मुस्तफ़ा फिलिपिस, फिलिस्तीन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, फिलिस्तीन। फिलिस्तीन राष्ट्रपति मोहम्मद अब्बास ने मोहम्मद मुस्तफ़ा को देश का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा फिलिस्तीन। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी, आइए अब इंपॉर्टेंट फैक्ट्स में हाल ही में नियुक्त हुए विभिन्न देशों के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री। अहमद अवध बिन मुबारक यमन के नए प्रधानमंत्री बने हैं। नायब बुकले अल सल्वाडर के नए राष्ट्रपति बने हैं। ओल्जास बेक्टोनोव कजाकिस्तान के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अलेक्जेंडर स्टोप फिनलैंड के राष्ट्रपति बने हैं। प्रबावो सुबियांतो इंडोनेशिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। फेलिटी टियो तुवालू के नए प्रधानमंत्री बने हैं। सुल्तान इब्राहिम इस्कंदर मलेशिया के सत्रहवें राजा बने हैं। ओजाली ओसोमानी कोमोरस के राष्ट्रपति बने हैं और फेलिक्स त्सिसेकेदी कांगो के राष्ट्रपति बने हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट हैं, इन्हें याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिंदी साहित्य के लिए किसे साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है? और इसका सही आंसर है संजीव। यानी हिंदी साहित्य के लिए संजीव को साहित्य पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है और इनका उपन्यास का नाम था मुझे पहचानो।
अब देखिए नीलम शरण, नीलम शरण गौड़, इन्हें अंग्रेजी के लिए साहित्य अकादमी दिया गया है। स्वर्णजीत साबी, स्वर्णजीत साबी को पंजाबी के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है और अरुण कुमार मिश्र को संस्कृत के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 से सम्मानित किया गया है। यानी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ए, संजीव कुमार। अब देखिए महत्वपूर्ण पुरस्कार 2024, जोया अख्तर, आसमा खान को लंदन में इंडिया यूके अचीवर्स अवार्ड से सम्मानित किया गया है। यतीन भास्कर दुग्गल ने राष्ट्रीय युवा संसद महोत्सव 2024 में प्रथम पुरस्कार जीता है। भारती इंटरप्राइजेस के अध्यक्ष और संस्थापक सुनील भारती मित्तल को ब्रिटेन के राजा चार्ल्स तृतीय द्वारा मानद नाइटहुड से सम्मानित किया गया है। भौतिकी विज्ञानी डॉक्टर अदिति सेन दे को जीडी बिरला पुरस्कार 2023 मिला है। शशि थरूर को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, लक्ष्मी नारायण रामदास का 90 वर्ष की आयु में निधन हो गया, वो कौन थे? वो पूर्व नेवी चीफ एडमिरल थे। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए, पूर्व नेवी चीफ एडमिरल। आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन में, विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है 15 मार्च। यानी 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया जाता है। यानी इसका सही आंसर हो जाएगा डी, 15 मार्च। अब देखिए वर्ल्ड कंज्यूमर राइट्स डे 2024 का थीम क्या है? Fair and responsible AI for consumer. विश्व उपभोक्ता अधिकार दो अधिकार दिवस 2024 का थीम यानी विषय उपभोक्ताओं के लिए निष्पक्ष और जिम्मेदारी जिम्मेदार एआई। अब देखिए मार्च 2024 में मनाए गए महत्वपूर्ण दिवस। 1 मार्च विश्व नागरिक सुरक्षा दिवस यानी वर्ल्ड सिविल डिफेंस डे। 1 मार्च शून्य भेदभाव दिवस यानी जीरो डिस्क्रिमिनेशन डे। 3 मार्च विश्व वन्यजीव दिवस वर्ल्ड वाइल्ड लाइफ डे। 3 मार्च विश्व श्रवण दिवस यानी वर्ल्ड हियरिंग डे। 4 मार्च अंतर्राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस नेशनल सेफ्टी डे। 8 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस इंटरनेशनल वोमेन डे। 10 मार्च सीआईएसएफ स्थापना दिवस यानी सीआईएसएफ राइजिंग डे। नेक्स्ट 10 मार्च अंतर्राष्ट्रीय महिला न्यायाधीश दिवस यानी इंटरनेशनल वोमेन जज डे। 13 मार्च धूम्रपान निषेध दिवस यानी नो स्मोकिंग डे। 14 मार्च विश्व किडनी दिवस यानी वर्ल्ड किडनी डे।
अब देखिए 15 मार्च 2024 के महत्वपूर्ण करेंट अफेयर्स को रिवीजन करेंगे। Indian sugar and bio energy manufacturers association ने किसे अपना नया महानिदेशक नियुक्त किया है? और इसका आंसर है दीपक बल्लानी, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Deepak Ballani. Next question, केंद्रीय अन्वेषण ब्यूरो यानी सीबीआई की उप महानिरीक्षक यानी डीआईजी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका आंसर है सारा शर्मा, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Sara Sharma. Next question, Bharat के नए चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका आंसर है ज्ञानेश कुमार और सुखबीर सिंह सिंधु, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड यानी सीबीएसई के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका आंसर है राहुल सिंह। इसका आंसर राहुल सिंह, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा A Rahul Singh. Next question, Indian bank के कार्यकारी निदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? और इसका सही आंसर है ब्रिजेश कुमार सिंह, यानी इसका आंसर हो जाएगा D Brijesh Kumar Singh. Next question, Joy personal care ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर के रूप में नियुक्त किया है? और इसका आंसर है शाहरुख खान, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C Shahrukh Khan. Next question, किस भारतीय लेखक को इरास्मो पुरस्कार 2024 से सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर है अमिताभ घोष, यानी इसका आंसर हो जाएगा D Amitabh Ghosh. Next question, Malaysia के पेनांग में आयोजित 45वें आईएए वर्ल्ड कांग्रेस में आईएए वर्ल्ड कैंपस अवार्ड 2024 से किसे सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर है श्रीनिवासन स्वामी, यानी इसका आंसर हो जाएगा D Srinivasan Swami. Next question, किस क्रिकेटर को न्यूजीलैंडर न्यूजीलैंड के लिए वर्ष का उत्कृष्ट पुरुष क्रिकेटर के रूप में सम्मानित किया गया है? और इसका आंसर है रचिन रविंद्र, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C Rachin Ravindra. Next question, ICC द्वारा जारी नवीनतम रिपोर्ट के अनुसार आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में दुनिया के नंबर वन गेंदबाज कौन बने हैं? और इसका आंसर है रविचंद्रन अश्विन, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा ए रविचंद्रन अश्विन। ये देखिए इनका दूसरा रैंक है, इसका तीसरा है, इसका चौथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मॉरिशस विश्वविद्यालय ने किसे डॉक्टर ऑफ सिविल लॉ की मानद उपाधि से सम्मानित किया है?
और इसका सही आंसर है द्रौपदी मुर्मू, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा B Draupadi Murmu. Next question, March 2024 में भारतीय नौसेना ने नौसेना के लिए किस स्वदेशी युद्धपोत का शुभारंभ किया गया है? और इसका सही आंसर है आईएनएस ग्रे और आईएनएस अक्षय, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत इटली सैन्य सहयोग समूह की बैठक का बारहवां संस्करण का आयोजन कहाँ हुआ है? और इसका आंसर है नई दिल्ली में, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी नई Delhi. Next question, one nation one election पर बनी समिति ने अपनी रिपोर्ट द्रौपदी मुर्मू को सौंप दी है। इस समिति के अध्यक्ष कौन है? और इसका आंसर है रामनाथ कोविंद, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा C Ramnath Kovind. Next question, किस राज्य सरकार ने महिला कर्मचारियों के लिए अतिरिक्त 10 दिनों के आकस्मिक छुट्टी की घोषणा की है? और इसका आंसर है ओडिशा, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा D Odisha. Next question, Tata Motors ने किस राज्यों में कारखाना स्थापित करने के लिए 9000 करोड़ की निवेश करेगी? और इसका आंसर है तमिलनाडु, यानी इसका सही आंसर है डी तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व किडनी दिवस कब मनाया जाता है? और इसका सही आंसर है 14 मार्च, यानी 14 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया जाता है, यानी वर्ल्ड किडनी डे मनाया जाता है, यानी इसका सही आंसर हो जाएगा सी 14 मार्च।